नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय श्री महाकाल। आपके ये प्रश्न हमेशा मुझसे पूछे जाते हैं कि हमारे घर में बरकत नहीं रहती, धन नहीं रुकता, हमारे कार्य नहीं बनते, हमारे घर में भगवान कुबेर का जगह नहीं होती, मतलब धन आता है लेकिन धन रुकता नहीं है, घर में कोई ना कोई हमेशा बीमार बना रहता है। इतनी सारी परेशानियां हमें चारों ओर से घेर लेती है कि हम बड़ी मुश्किल से उनसे बाहर निकलते हैं कि और बहुत सारी परेशानियां आ जाती है। कुल मिलाकर हमारे जीवन में जो स्ट्रगल है उससे हम ना डरते हैं, लेकिन स्ट्रगल इतना ज़्यादा हो जाता है कि बहुत भयावह स्तर पर चीज़ें चले जाती है। ऐसी सभी परिस्थितियों से हमें कैसे बाहर आना चाहिए और इन सभी बाधाओं के लिए हमें कौन से उपाय, कौन से प्रयोग करना चाहिए कि ईश्वर की हम पर अनुकंपा हो और इन बाधाओं में हम नहीं आए। सबसे मूल कारण होता है कि कई बार हमारे कुंडली में ग्रहों की स्थिति की वजह से हमें जो परिस्थितियां देखने को मिल रही है वो देखने को मिलती है, लेकिन हम भगवान शिव की शरणागत जाने से, शिव के उपाय और हल करने से इन सभी बाधाओं से बाहर आ सकते हैं। मूल रूप से क्योंकि नौ ग्रह जो हैं वो शिव की उपासना करते हैं और अगर हम भगवान शिव की उपासना करते हैं तो उससे हमारे जो नौ ग्रह हैं उनके जितने सारे नकारात्मक प्रभाव है उससे हम बच जाएंगे। तो मूल रूप से पहला कार्य शिव जी को नियमित जल जो हम अभिषेक जल से करते हैं, साथ ही साथ शिव चालीसा का पाठ शिव मंदिर में बैठकर करना शुरू करें। शिव मंत्र का जाप ज़्यादा से ज़्यादा करें। अगर नहीं है आपके पास तो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय शिव मंत्र का जाप करें, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, ज़्यादा से ज़्यादा जप करना शुरू करना है। दूसरा है कि जो मन में बहुत सारी भ्रांतियाँ, बहुत सारी नेगेटिविटी चल रही है, इससे आप कुछ वक्त के लिए बाहर निकले, क्योंकि ये जो भ्रम, ये नकारात्मकता आपको एक भ्रम की स्थिति में डाल दिया है। ये सच नहीं है। ये जो चीज़ें आप दिमाग में सोच रहे हैं सब झूठ है, कल्पित है, आपकी कल्पना है और जो कल्पना है आपको परेशान कर रही है। इसलिए अपने इष्ट पर यकीन रखें, अपने गुरु पर यकीन रखें। ओम नमः शिवाय।